Hello everyone, I am Praveen Jangid और आज के इस वीडियो में बेटा हम फोर्थ फॉर्म कैसे बनाएं इसके बारे में हम जानकारी लेने वाले हैं। तो चलिए बेटा बिना किसी देरी के हम शुरू करते हैं। इससे पहले कि हम फोर्थ फॉर्म बनाने के नियमों के बारे में जान पाएं तो सबसे पहले आपको ये जानना बहुत जरूरी है कि आखिरकार फोर्थ फॉर्म किसे कहते हैं। तो बेटा ध्यान रखिएगा, जो फोर्थ फॉर्म होती है ना उसको हम प्रेजेंट पार्टिसिपल फॉर्म भी बोला करते हैं और ये जो फोर्थ फॉर्म है बेस फॉर्म या फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी जोड़ने से बन जाती है। जैसे यहाँ पर मैंने गो लिखा है तो बेटा ये क्या है, फर्स्ट फॉर्म, या आप कह सकते हैं कि जो गो है वो एक बेस फॉर्म है। यदि मैंने इसमें आईएनजी जोड़ दिया तो क्या बना, गोइंग। तो इस तरह से जो गोइंग है वो verb की फोर्थ फॉर्म या प्रेजेंट पार्टिसिपल फॉर्म है। ध्यान रखिएगा, जब भी किसी verb की फोर्थ फॉर्म बनाई जाती है तो उस फोर्थ फॉर्म की हिंदी अनुवाद करने के दौरान आप फोर्थ फॉर्म का जो हिंदी रूप है उसके अंत में रहा है, रही है, रहे हैं या रहा हूं लगा सकते हैं। यदि बात प्रेजेंट टेंस की हो रही है। यदि पास्ट टेंस की करनी है तो आप वहां पर रहा था, रही थी और रहे थे इन शब्दों का प्रयोग कर सकते हैं। यदि हम बात करें फ्यूचर टेंस की तो फ्यूचर टेंस के लिए फोर्थ फॉर्म के लास्ट में आप हिंदी अर्थ के लिए होऊंगा, रही होगी या रहे होंगे इन शब्दों में से किसी एक शब्द का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जैसे यहाँ पर फर्स्ट फॉर्म है गो, गो का मतलब होता है जाना, लेकिन यदि इसकी फोर्थ फॉर्म बनाएंगे तो वो होगी गोइंग, और गोइंग का जो हिंदी अर्थ होगा प्रेजेंट टेंस के लिए होगा जा रहा है, जा रही है, जा रहे हैं, जा रहा हूं। अगर हम पास्ट टेंस की बात करें तो जा रहा था, जा रही थी, जा रहे थे। यदि हम फ्यूचर टेंस की बात करें तो जा रहा होऊंगा, जा रही होगी, जा रहे होंगे। यदि अब हम बात करें कि भाई फोर्थ फॉर्म बनाई कैसे जाती है तो इस वीडियो में बेटा मैंने फोर्थ फॉर्म बनाने के लिए यहाँ पर चार रूल को शामिल किया है, जिसमें से फर्स्ट रूल हमें ये कहता है कि यदि verb के अंत में आई ई आए तो आपको क्या करना है, आई ई को हटाकर और वाई लिखकर लास्ट में आप I N G जोड़ देंगे। तो इस तरह से ऐसी verb का फोर्थ फॉर्म बन जाता है। जैसे यहाँ पर फर्स्ट फॉर्म के रूप में मैंने यहाँ पर एल आई ई लाई वर्ड को शामिल किया है, जो कि एक verb है और जिसका हिंदी अर्थ है झूठ बोलना। तो बेटा देखिए इस verb के अंत में आई ई आ रहा है तो इसकी फोर्थ फॉर्म बनाने के लिए मैंने क्या किया, आई ई को किस में चेंज किया, वाई में, और फिर मैंने यहाँ पर I N G जोड़ दिया। यानी कि ये कह सकते हैं कि आई ई को हटाकर मैंने वाई लिखा और वाई के बाद में मैंने यहाँ पर I N G जोड़ दिया। इसी तरह से die, dying, tie, tying, Y, ying. यदि फोर्थ फॉर्म बनाने के लिए सेकंड रूल की बात करें तो ये सेकंड रूल हमें ये कहता है कि यदि verb के लास्ट में ई आए तो आपको क्या करना है, सिंपली जो ई है ना उसको हटाकर I N G जोड़ना है। जैसे यहाँ पर है टेक, तो टेक बेटा देखिए ध्यान से यहाँ पे इसके लास्ट में ई आ रहा है तो इसकी फोर्थ फॉर्म बनाने के लिए मैंने क्या किया, ई को हटा दिया और I N G जोड़ दिया। तो इस तरह से टेक की फोर्थ फॉर्म बनी taking, give, giving, Write, writing, see, seeing. बेटा ध्यान रखिएगा, मैंने आपको कहा था कि एक ई आए तो ही उस ई को हटाना है, यदि डबल ई आ रहा है तो आपको फोर्थ फॉर्म बनाने के लिए किसी भी ई को नहीं हटाना है और डायरेक्टली आपको आईएनजी जोड़ देना है। अब यदि हम रूल नंबर थर्ड की बात करें तो रूल नंबर थर्ड हमें ये कहता है कि अब आगे की स्लाइड्स में जितने भी वर्ब्स आपको देखने को मिलेंगी तो इनके लास्ट लेटर को डबल करके और आपको लास्ट में आईएनजी जोड़ देना है। जैसे यहाँ पर है ट्रैवल, तो ट्रैवल में लास्ट लेटर क्या है, एल, तो मैंने यहाँ पे क्या किया, इसको डबल कर दिया और फिर आईएनजी जोड़ दिया। इसी तरह से सिप की बात करें तो लास्ट में पी आ रहा है तो आपको क्या करना है, इस पी को डबल कर देना है और फिर आईएनजी जोड़ देना है। तो इस नियम में जितने भी वर्ब्स आनी होंगी उन सभी वर्ब्स को मैंने यहाँ पर शामिल किया है। तो चलिए बेटा एक एक verb को देख लेते हैं। Cancel, cancelling, quarrel, quarrelling, slip, slipping, dig, digging, admit, admitting, beg, begging, acquit, acquitting, bob, bobbing, boycott, boycotting, clap, clapping, compel, compelling, commit, committing, concur, concurring, counsel, counselling, drop, dropping, defer, deferring, edit, editing, emit, emitting, excel, excelling, impel, impelling, inherit, inheriting. ठीक इसी तरह से job, jobbing, kidnap, kidnapping, knit, knitting, level, levelling, nod, nodding, occur, occurring, omit, omitting, outwit, outwitting, patrol, patrolling, pig, pigging, pin, pinning, prefer, preferring, propel, propelling, quiz, quizzing, rebel, rebelling, repel, repelling, skip, skipping, sob, sobbing, step, stepping, stop, stopping, submit, submitting, wed, wedding. ठीक इसी तरह से weep, weeping, worship, worshipping, wrap, wrapping, nip, nipping, dip, dipping, club, clubbing. और इसी तरह से रूल नंबर थर्ड की जो लास्ट स्लाइड है वो है fulfil, fulfilling, hug, hugging, pat, patting, plan, planning, shop, shopping, slap, slapping, slam, slamming, stir, stirring. यदि हम रूल नंबर फोर की बात करें तो रूल नंबर फोर हमें ये कहता है कि पिछले जितने भी हमने रूल नंबर थर्ड तक जितने भी verb देखी थी ना, तो उन वर्ब्स के अलावा यदि कोई verb आ जाती है तो आपको सिंपली उनमें आईएनजी जोड़कर और उसकी फोर्थ फॉर्म बना देनी है। जैसे weep, weeping, fight, fighting, speak, speaking, ईट, ईटिंग। जरूरी नहीं है कि ये चार verb ही आएंगी, चार verb के अलावा और भी verb आ सकती हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा वो verb रूल नंबर थर्ड तक की जितनी भी verb लिखवाई है उनमें से तो बिल्कुल भी नहीं होगी। तो उम्मीद करता हूं बेटा अब आपको फोर्थ फॉर्म क्या होती है, फोर्थ फॉर्म कैसे बनाई जाती है और उसके जितने भी मैंने चार रूल्स आपको समझाए हैं वो अच्छी तरह से आपको समझ में आ गए होंगे। यदि वीडियो पसंद आया है तो लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स में शेयर करना न भूलिए। यदि आप चाहते हैं इसी तरह के videos आपकी स्क्रीन पर रेगुलर आते रहें तो इसके लिए बेटा आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं।